actor pracheen chauhan ने छेड़छाड़ के आरोपों पर तोड़ी चुप्पी, कहा सच्चाई जल्द ही सामने आएगी। शुक्रवार की रात मलाड ईस्ट पुलिस द्वारा छेड़छाड़ के आरोपों में अरेस्ट हुए actor pracheen chauhan की चौंकाने वाली खबर जंगल की आग की तरह फैल गई थी। एक्टर को 22 साल की लड़की के साथ छेड़छाड़ के आरोपों के बाद हिरासत में लिया गया था। ऐसा बताया जा रहा है कि विक्टिम शोबिज़ इंडस्ट्री का ही हिस्सा है। लड़की ने आरोप लगाया है कि एक्टर ने नशे की हालत में उसे गलत तरीके से छुआ है। शनिवार दोपहर को प्राचीन को बोरीवली कोर्ट में पेश किया गया था, जहां से बाद में उन्हें बेल दे दी गई है। इस मामले पर pracheen chauhan ने अब अपनी चुप्पी तोड़ी है। स्पॉट बॉय को दिए गए इंटरव्यू में प्राचीन ने बताया है कि मैं अभी भी इस मामले में बात नहीं करना चाहता, क्योंकि मैं इससे काफ़ी शॉक में हूँ। मुझे इस मामले पर कुछ भी कमेंट करने से पहले अपने लॉयर से बात करनी पड़ेगी। अभी के लिए मैं क्लियर तौर पर कह सकता हूँ कि ये एक झूठा मामला है और मैं एक ऑफिशियल बयान जारी करके बहुत ही जल्द अपनी कहानी बताऊंगा। प्राचीन से जब पूछा गया कि क्या इस लड़की की कहानी में कोई भी सच्चाई है, तो इसके जवाब में उन्होंने कहा कि जब मेरे पास इस मामले को लेकर बात करने की पूरी स्पष्टता होगी तो मैं बताऊंगा कि सच्ची कहानी क्या है। pracheen chauhan के इस पूरे केस पर पुलिस का जो ऑफिशियल स्टेटमेंट आया था, उसमें बताया गया था कि प्राचीन ने एक दोस्त के साथ विक्टिम को 30 जून की रात को अपने घर पर बुलाया था। आरोपी नशे में था और उसने लड़की को गलत तरीके से छुआ था, जिसके बाद लड़की की कंप्लेंट पर पुलिस ने pracheen chauhan को अरेस्ट कर लिया था। वेल, क्या कहना है आपका इस पूरी स्टोरी पर, हमें कमेंट करके ज़रूर बताएं और Television की ऐसी ही सारी लेटेस्ट खबरों के लिए चैनल सब्सक्राइब करना ना भूलें।